तो सिंह राशि वालों दोस्तों, आज शाम को यह चमत्कारी घटना हर हाल में होगी। जी हां दोस्तों, बड़ा तमाशा होगा, 110% सत्य बात है। अगर यह बात गलत निकली तो प्राण त्याग दूंगा। जी हां दोस्तों, आज शाम को आपकी जीवन काल में बड़ा जादू होगा, इसलिए दोस्तों तैयार रहना, क्योंकि दोस्तों खजाना को लेकर चल पड़े हैं कुबेर देव जी। जहां दोस्तों कुबेर महाराज जी खजाना लेकर चल पड़े हैं आपकी राशि में। और दोस्तों आने वाले 24 घंटे के समय अवधि में दोस्तों आप सभी का भाग्य भगवान कुबेर देव के आशीर्वाद से चमक जाएगा। जी हां दोस्तों, कुबेर देव महाराज का असीम कृपा आप सभी को प्राप्त होने वाली है। और दोस्तों जानकारी के लिए आपको हम यह भी बता दें कि भगवान शनिदेव जी का उल्टी चाल चमका देंगे आपके बिगड़े भाग्य को। जी हां दोस्तों, और हां जानकारी के लिए आपको हम यह भी बता दें, कुबेर देव महाराज चल पड़े हैं आपकी राशि में अपना खजाना को लेकर। दोस्तों कुबेर देव महाराज ज्ञान की देवता कहा जाता है और यह समय यह देवता अपना खजाना को लेकर चल पड़े हैं आपकी राशि में आपको मालामाल बनाने के लिए। जी हां दोस्तों, और आने वाले मात्र 24 घंटे के भीतर आपकी जीवन में होने वाला है बहुत बड़ा अद्भुत परिवर्तन। जी हां दोस्तों, अब भगवान कुबेर देव कथा भगवान शनि देव आपके साथ देने वाला है, क्योंकि मित्रों आपको हम ये भी बता दें कि अब आपको भक्ति का सही दिशा आपको अच्छी तरह से मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, भगवान कुबेर देव जी के साथ साथ माता महालक्ष्मी का भी विशेष कृपा आपको प्राप्त होने वाली है। यानी कि दोस्तों मात्र अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन काल में बहुत बड़ा बड़ा अद्भुत सा परिवर्तन होने वाला है। जी हां दोस्तों, बहुत ही बड़ी चमत्कारिक घटना आप सभी की जानकारी में घटित होने वाला है। दोस्तों भगवान कुबेर देव जी महाराज वह सब आपको देने वाले हैं जिस चीज को फिलहाल आपको जरूरत है, जो आप आना चाहते हैं। इस समय दोस्तों आपको हम बता दें कि इन 24 घंटे के समय अवधि में भगवान कुबेर देव जी का आशीर्वाद आपको प्रत्येक क्षेत्र में मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, पर मित्र उनके ही आदेश अनुसार धन दौलत, नौकरी, व्यापार, घर, गाड़ी, रुपया, यह सब आपको मिलने वाली है। दोस्तों ये सारी चीज आप अपने दम पर अपने जिंदगी में अर्जित करने वाले हो। दोस्तों कुबेर देव जी भी आपके ऊपर बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो चुके हैं, यूं कहें कि मेहरबान हो चुके हैं। और दोस्तों यहां से मैं आपको कुछ गिने चुने सावधानियां को अपने जिंदगी में अपने की जरूरत है। और दोस्तों ये समय आपको कुछ ऐसे क्षेत्र में सफलता आपको मिलेगी, इसके बारे में दोस्तों आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। और दोस्तों यहां से मैं आपके कुछ ऐसे बड़े कार्य भी हैं जिसमें इसमें गति आएंगे और उसे देखकर आपका जो मन है वह अंदर ही अंदर गदगद हो जाएगा। जी हां दोस्तों, और तब आपका नसीब चांद तारों को छूने वाले हैं। और दोस्तों यह संपूर्ण बातें सारी सफलता को देखकर आपके आस पड़ोस में जो दुश्मन रहते हैं वो खुद अपने हाथों से आपके लिए ताली बजाएंगे। और दोस्तों आपको हम बता दें कि आज शाम को आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, इसलिए दोस्तों मौका कहीं हाथ से न चला जाए, इसलिए आज की अद्भुत कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा और शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपकी आंखों से खुशी के आंसू आएंगे। दोस्तों भी कहते हैं ना कि कि कभी-कभी सच्चाई कल्पना से भी अधिक सच होती है। और दोस्तों यह समय आपके साथ भी यह घटना होने वाला है। मित्रों आपकी जिंदगी में कुछ ऐसी अनहोनी भी घट चुकी है, इसके बारे में सुनकर दोस्तों आंखों से आंसू ना निकल जाए तो फिर कहना। दोस्तों आज के इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद आपको पूर्ण रूप से यह पता चल जाएगा कि आखिर आपने अपने जीवन काल में कुछ ऐसी छोटी बड़ी गलतियां कर डाली है जिनकी सजा आपको अब तक आप भुगत रहे हैं। जी हां दोस्तों, या फिर यूं कहें कि आप जाने अनजाने में आपसे कुछ ऐसी गलतियां हो गई हैं। दोस्तों जाने अनजाने में आपसे कुछ ऐसा कर्म हो गया है मित्रों जिनकी सजा आप अभी तक भुगत रहे हो। लेकिन दोस्तों हैरानी वाली बात तो यह है कि आपको अभी तक इसके बारे में पता भी नहीं चला है कि आखिर आपको इतनी सजा क्यों मिल रही है, आप इतनी परेशानी से क्यों अपने जिंदगी गुजर रहे हैं। परंतु दोस्तों आपको हम बता दें कि इसमें डरने वाली बात यह भी है कि अब तक आपको इसके बारे में एहसास भी नहीं है कि आप अपने जीवन काल में इन गलतियों को लगातार दोहराते चले आ रहे हैं। दोस्तों हो सकते हैं कि आप अपनी जिंदगी में उन गलतियों को करते जा रहे हो जिसकी वजह से दोस्तों आपकी हर एक शुभ घड़ी, सुख समृद्धि, हर एक अच्छी मौका, हर एक अच्छा दिन आपके पास आकर भी आपसे दूर चला जाता है और आपको उसका पूर्ण रूप से लाभ प्राप्त नहीं हो पता है। जी हां दोस्तों, और बस अपने अपने मन ही मन में यह सोचते रहते हैं कि आखिर मैं अपने जीवन काल में कौन सी गलतियां कर डाली है जिसकी सजा हमें अब तक भुगतना पड़ रहा है। दोस्तों आप यह सोचते हैं कि आखिर क्यों मेरा उद्धार नहीं होता है, क्यों मेरा जिंदगी अच्छा से नहीं गुजर रहा है, मैं अपने पूरे जीवन में समस्याओं से गिरीश रहता हूं, आखिर क्यों मैं अपने समस्याओं से बाहर नहीं निकल पा रहा हूं, परेशानियों के मकर जाल में फंसा हुआ हूं। जी हां दोस्तों, और सफलता प्राप्त करने के लिए हर एक दिन, हर एक रोज बहुत ज्यादा तड़प रहा हूं। धन संपत्ति ने क्यों मुंह मोड़ लिया है तथा माता महालक्ष्मी जी का क्यों हमारे घर में प्रवेश नहीं हो रही है, धन दौलत के देवता भगवान कुबेर देव क्यों आपके ऊपर मेहरबान नहीं हो रहे हैं, रुपए पैसों की तंगी हर एक समय क्यों बनी रहती है। दोस्तों ऐसे कई सवाल आपके मन में आते रहता है। और दोस्तों जानकारी के लिए आपको हम बता दें कि अब आपको उन सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा।
आप चिंता बिल्कुल भी मत करिएगा। यानी कि दोस्तों, अब आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वह कौन सी ऐसी गलतियां हैं जिनको कभी भी आपको अपने जीवन काल में नहीं करनी है, और वहीं अगर जाने अनजाने में आपसे कुछ गलतियां हो गई हैं तो उसे सुधार कैसे जा सकता है। और हां, धन का देवता तथा धन की देवी माता महालक्ष्मी आप पर मेहरबान हो सके, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए जिससे आपकी सारे समस्याएं खत्म हो सके। और हां दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता महालक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश करें तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हम जो भी आपको उपाय बताएंगे उनको आपको ध्यान से सुना होगा, जिस मित्र इस रास्ते के संपूर्ण जातकों का भाग्य उदय होगा। दोस्तों, आपका नसीब चमकेगा, बड़ी लॉटरी लगेगी। दोस्तों, हर एक बात को बहुत ही विस्तार पूर्वक बताया जाएगा इस आज के इस वीडियो में। बस दोस्तों, आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि आज की इस वीडियो को स्किप करने की गलती मत कीजिएगा और हमारे साथ शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी तरीके से सचेत करेंगे कि आपको अगले 24 घंटे के समय अवधि में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्या करने से आपको अत्यधिक धन लाभ होगा और किन बातों को आपको एसएमएस अपने ध्यान में रखनी है, और उसमें वीडियो के मध्य में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी भी आपको हम देने वाले हैं। और हां, वीडियो के अंत क्षणों में धन लाभ को कैसे प्राप्त की जाए इस संबंध उपाय भी बताए हैं, जिन्हें भी जाना आपको अति आवश्यक है। और साथ ही में दोस्तों, जो महत्वपूर्ण बातें आपको बताने वाले हैं आगे हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे कि दोस्तों, आपके जीवन में यानी कि या समय आपकी जिंदगी में जितनी भी सारी समस्याएं चली आ रही हैं, जितने भी सारे मुसीबतें हैं चल रही हैं। जैसे कि दोस्तों, अगर देखा जाए तो एक तरफ आपको रुपया पैसा परेशान करके रखा है, वहीं दूसरी तरफ कर्ज ने भी बहुत परेशान कर रही है। दोस्तों, आपका जो कर्ज है वह आपको गड्ढे में धकेल रहा है और मित्र आपका व्यवसाय बिजनेस बिल्कुल भी अच्छी तरह से नहीं चल रहा है। दोस्तों, आपको नौकरी में भी सफलता नहीं मिल पा रही है, घर परिवार में लगातार कल क्लेश उत्पन्न हो रहा है और इसके कारण मित्रों आपके घर में सुख शांति बिल्कुल भी नहीं रहती है। दोस्तों, आप अपने जिंदगी में यानी कि जीवन काल में जिनके लिए भी ऐसा काम करते हैं, जिनके बारे में आप अच्छा सोचते हैं, दोस्तों वही लोग आपके बारे में बुरा सोचते हैं और आपको नीचे गिराना चाहते हैं। दोस्तों, आप जिनको भी सहायता करते हैं वही लोग आपको अपना शत्रु मान बैठता है। आज तो भले ही आपके सामने वह आपसे मीठा बोल बोलता है, परंतु वही लोग आपकी पीठ पीछे आपके खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं। दोस्तों, आपके करीबी लोग ही आपको अक्सर धोखा दे जाते हैं। दोस्तों, यूं कहें कि कई तरह के दर्द परेशानी आपको अपने ही लोग देते हैं। लेकिन दोस्तों, आप बहुत समय आ गया है जहां पर आपको इन सभी समस्याओं से बाहर निकलना होगा, पर अपनी जिंदगी में पुनः तरक्की करना होगा। इसके लिए आपको देवी देवताओं को प्रसन्न करना होगा।
जी हां दोस्तों, तो ऐसे में अब आपको क्या कहना चाहिए हम आपको बताएंगे आज किस वीडियो में। बस आप इस वीडियो को अंत तक एक बार देख लीजिएगा। तो चलिए अब बिना देर किए ही जान लेते हैं कि आखिर आज आपका राशिफल कैसा रहने वाला है। तो सिंह राशि वालों दोस्तों, कुछ दिनों से चल रही व्यस्तता से राहत पाने के लिए थोड़ा वक्त समय अपने रुचिपूर्ण कार्यों में लगाए, इससे मानसिक सुकून मिलेगा। फोन कॉल के माध्यम से कोई महत्वपूर्ण सूचना मिलने की संभावना है। विद्यार्थियों को शिक्षा व करियर से संबंधित समस्याओं का हल मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी दिनचर्या में किसी भी तरह के लापरवाही और आलस न आने दें। कोई भी भविष्य संबंधी योजनाएं बनाते समय अपने निर्णय को ही प्राथमिकता दें। दूसरों पर विश्वास करना नुकसानदायक हो सकता है। ध्यान रखें कि नकारात्मक शब्दों के प्रयोग से परिस्थितियां बिगड़ भी सकती हैं। और हां दोस्तों, बिजनेस का वर्किंग स्टाइल व्यवस्थित रहेगा, लेकिन ज्यादा मेहनत भी रहेगी। पेमेंट या उधार दिया पैसा वसूल करने का अनुकूल समय है। कार्यक्षेत्र में आपको काबिलियत दिखाने का मौका मिलेगा। ऑफिस में फाइल वर्क बहुत ही सावधानी से करें। लव घर में सुख शांति रहेगी। जीवन साथी का सहयोग तथा सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। प्रेम संबंधों में किसी नकारात्मक बात की वजह से दूरियां आ सकती तथा दोस्तों, हर तरफ सुखद माहौल रहेगा। खुद को आत्मविश्वास और ऊर्जा से भरा महसूस करेंगे। घर की रख रखाव संबंधी वस्तुओं की ऑनलाइन खरीदारी भी संभव है। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के प्रति पूरी तरह एकाग्रचित्त रहेंगे। और इसी के साथ दोस्तों, आपको हम बता दें कि जीवन में संयम रखना जरूरी है। जिस काम का दबाव है उसका निरीक्षण करते रहें। आज कोई बड़ा निर्णय लेना आपके लिए गलत हो सकता है। पैसों से संबंधित चिंता दूर होगी। निवेश सोच समझकर ही करें तथा आज अटके कार्य पूरे हो सकते हैं, इसलिए सकारात्मक रहें और अपने कार्यों पर ध्यान दें। लंबे समय से अटका हुआ भुगतान मिलने से भी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है। आप राहत महसूस करेंगे। उधारी से जुड़ा काम आज न करें। रिश्तों में खटास आ सकती है। सावधान रहें, पड़ोसियों से विवाद होने की संभावना है। और हां दोस्तों, आपकी आपका बोलचाल का लहजा और कार्य करने की शैली से लोग प्रभावित रहेंगे। आज आपका कोई विशेष प्रयोजन हाल होने वाला है। दौड़ धूप की अधिकता भी आपके ऊपर हावी नहीं होगी। आर्थिक स्थितियों को और अधिक मजबूत करने के लिए अति उत्तम है। तथा दोस्तों, कोई भी उपलब्धि मिले तो ज्यादा सोच विचार न करें। उचित समय पर उचित काम न करने से आपको ही नुकसान होगा। अपने व्यवहार में धैर्य और सौम्यता रखना जरूरी है। पुरानी जायदाद संबंधी समस्या का अभी समाधान मिलना मुश्किल है तथा बिजनेस के कामों में तेजी आएगी। इनकम सामान्य रहेगी तथा सुकून और शांति पाने के लिए धार्मिक अथवा आध्यात्मिक गतिविधियों में आपका रुझान बढ़ेगा तथा सेवा संबंधी कार्यों में योगदान भी रहेगा।
आपके अपने व्यक्तिगत कार्य भी पारिवारिक सदस्यों की मदद से काफी हद तक पूरे हो जाएंगे। संतान की तरफ से कोई खुशखबरी मिलने से खुशी रहेगी। और हां दोस्तों, किसी भी अपरिचित व्यक्ति से अपने व्यक्तिगत योजनाएं शेयर ना करें और ना ही किसी तरह की बहस में उलझे, क्योंकि कोई कानूनी कार्यवाही होने की स्थिति बन सकती है। घर के किसी वरिष्ठ व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर भी चिंता रहेगी। तथा दोस्तों, व्यवसाय में किसी प्रोजेक्ट पर पैसा लगाने से पहले पूरी जानकारी हासिल कर ले, वरना बड़ा नुकसान और परेशानी हो सकती है। वर्किंग महिलाएं सभी गतिविधियों में तालमेल बनाकर रखने में सक्षम रहेंगी। सरकारी नौकरी में कार्यभार की अधिकता के कारण ओवरटाइम भी करना पड़ेगा। लव पारिवारिक सदस्यों के बीच चल रही गलतफहमियां दूर होंगी तथा घर का वातावरण पुनः सामान्य हो जाएगा। प्रेम प्रसंग में भी मधुरता बनाए रखने के लिए छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज करना होगा। और इसी के साथ दोस्तों, आपको बता दें कि जो आपके हक का है वह आपको प्राप्त होगा। इस बात पर विश्वास रखें, खुद को नकारात्मक न बनने दें। आपकी परिस्थिति में अचानक बदलाव होगा। फिलहाल कठिनाइयों की वजह से आपका व्यक्तित्व सुधरेगा तथा आपके जीवन में कोई ऐसी स्थिति आने वाली है जब आपको सीधे, तुरंत और अति सक्रिय रहकर फैसले लेने होंगे। यह स्थिति देखने में बहुत मुश्किल लग सकती है, परंतु आप इसे आसानी से संभाल पाएंगे। आपको बस दृढ़तापूर्वक डटे रहना है, लेकिन चिंता ना करें। एक बार जब यह समस्या खत्म हो जाएगी तो लोग इसे सुलझाने में आपकी भूमिका की भी प्रशंसा करेंगे। तथा स्वास्थ्य और कल्याण राशिफल की बात करें तो दोस्तों, कोई आज आपको यह समझा पाएगा कि आपके खान-पान और गलत जीवन शैली के कारण आपका स्वास्थ्य किस प्रकार प्रभावित हो रहा है और फिर आप इसके लिए सुधारात्मक कदम उठा सकते हैं। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो आज छोड़ने का फैसला ले सकते हैं। अगर फास्ट फूड बहुत खाते हैं तो आज आप अपने लिए स्वास्थ्यवर्धक चीजें खरीदेंगे। और इसी के साथ प्यार और संबंध राशिफल की बात की जाए तो दोस्तों, आज अपने साथी के द्वारा आप आश्चर्यचकित हो सकते हैं। आपको महंगे उपहार या असाधारण तरीके से अपने साथी से वार्तालाप करने का मौका मिलेगा, जिससे कि आप अपने प्यार को पुनः पाएंगे या जानेंगे। अगर आप अकेले हैं तो आपका प्यार एक ऐसी जगह खिल सकता है जहां इसकी संभावना नहीं के बराबर है, पर इसे अकल्पनीय न समझे। संभावना है कि आपको इस जगह से ऐसे रिश्ते की प्राप्ति हो सकती है जो कि पूर्ण होगा और जिसके बारे में आपने सोचा भी ना होगा। तथा कैरियर और धन राशिफल की बात करें तो दोस्तों, काफी समय से अपने सहकर्मियों की मदद मिल रही थी, परंतु अब समय ये मदद लौटने का है। अब आप अपने किसी सहकर्मी की मदद कर सकते हैं। आपकी स्थिति आपके कार्यालय में और दृढ़ता से मजबूत होगी और आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। हो सकता है आज आपको देर तक कार्य करना पड़े, पर यह आपके लिए सहायक ही सिद्ध होगा। तथा दोस्तों, स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत अच्छा दिन है। आपकी खुशमिजाजी ही आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करेगी। लंबे अरसे को मद्देनजर रखते हुए निवेश करें। विदेश में रह रहे किसी रिश्तेदार से मिला तोहफा आपके लिए खुशी लेकर आएगा। आपका साहस आपको प्यार दिलाने में सफल रहेगा।
कामकाज के मामलों को सुलझाने के लिए अपनी होशियारी और प्रभाव का इस्तेमाल करें। आज घर के लोगों के साथ बातचीत करते दौरान आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जिससे घर के लोग नाराज हो सकते हैं। इसके बाद घर के लोगों को मनाने में आपका काफी समय जा सकता है। अपने जीवन साथी के चलते आप महसूस करेंगे कि स्वर्ग धरती पर ही है। और हां दोस्तों, इच्छा शक्ति की कमी आपको भावनात्मक और मानसिक परेशानियों में फंसा सकती है। केवल एक दिन को नजर में रखकर जीने की अपनी आदत पर काबू करें और जरूरत से ज्यादा वक्त वो पैसा मनोरंजन पर खर्च न करें। घर में कुछ बदलाव आपको काफी भावुक बना सकते हैं, लेकिन आप अपनी भावनाएं उनके सामने जाहिर करने में कामयाब रहेंगे जो आपके लिए खास हैं। यात्रा के चलते रूमानी संबंध को बढ़ावा मिलेगा। इस राशि के कारोबारी आज किसी करीबी की गलत सलाह के कारण परेशानी में आ सकते हैं। जॉब करने वाले जातकों को आज कार्य क्षेत्र में सोच समझकर चलने की जरूरत है। खेलकूद जीवन का जरूरी हिस्सा है, लेकिन खेलकूद में इतने भी व्यस्त न हो जाएं कि आपकी पढ़ाई में कमी आ जाए। आज आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर प्यार हो जाएगा और इसी के साथ दोस्तों, स्वयं को शांत बनाए रखें, क्योंकि आज आपको ऐसी कई बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है जिनके चलते आप काफी मुश्किल में पड़ सकते हैं। खास तौर पर अपने गुस्से पर काबू रखें, क्योंकि यह और कुछ नहीं बल्कि थोड़ी देर पागलपन है। आज घर से बाहर बड़ों का आशीर्वाद लेकर निकलें, इससे आपको धन लाभ हो सकता है। घर पर आपके बच्चे आपके सामने किसी समस्या को तिल का ताड्ड बनाकर पेश करेंगे। कोई भी कदम उठाने से पहले तथ्यों की भली भांति पड़ताल कर लें। यात्रा के चलते रूमानी संबंध को बढ़ावा मिलेगा। दफ्तर में आपके दुश्मन भी आज आपके दोस्त बन जाएंगे, आपके सिर्फ एक छोटे से अच्छे काम की बदौलत। खाली समय का पूरा आनंद उठाने के लिए आपको लोगों से दूर होकर अपने पसंदीदा काम करने चाहिए। ऐसा करके आप में सकारात्मक बदलाव भी आएंगे। आपको महसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत खूबसूरत है। तथा अगर उपाय की बात की जाए तो दोस्तों, अपने सगे भाइयों के प्रति मन में मेल ना रखें। वह अपशब्द कहने से बचाना आर्थिक स्थिति के लिए शुभ है तथा नौकरी और बिजनेस में तरक्की करने हेतु गरीब कन्याओं में दूध की थैली बांटें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।